देखो अभी तक हमने करा सर, आप बहुत चालाक हैं, आपने ऐसे एग्जांपल लिए जो बहुत इजी थे, आपके दिमाग में यही आएगा, मैं मानता हूं, क्योंकि शुरुआत इजी से होती है। ये मैंने डैश लिया ए, अब मैं ए बी सी डी का सहारा ज्यादा ही लूंगा, बी सी एक्स, और यहां पर नीचे की तरफ जब मेरा इस तरफ से मैं देखता हूं तो सॉलिड मेरा ऐसे आ रहा है, ठीक है, वो तो खैर कोई सा भी दिखाई दे, आ, इसको आप कोई सा भी पहले बनाया जा सकता है, कोई ऐसा इशू नहीं है। एक्स वाई जेड, अब बना के बताओ फिशर। तो मेरे पास यहां दो ऑप्शन है। क्या ऑप्शन है? पहला, पहला तो ये है कि मैं इसको घुमा दूं, इस बॉन्ड को घुमाया जा सकता है, इसको घुमाने से कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है ना। तो मैंने इसको घुमा दिया और इस तरह से बना दिया कि दोनों ही सॉलिड डैश एक तरफ हो, ऐसा नहीं हो कि अलग अलग हो। तो मेरे पास C इस तरफ आ गया, X इस तरफ आ गया, ठीक है, और डैश A इसके साथ तो कोई दिक्कत नहीं है, B, ये जो X इधर आया है तो Z जो पहले डैश था वो क्या हो जाएगा, सॉलिड, और ये हमारे लिए पहले के कंपेयर में क्या हो जाएगा, सॉलिड। Z हमारे लिए क्या हो जाएगा, सॉलिड, क्योंकि जैसे ये 180 डिग्री पे घूमेंगे ये, तो डैश सॉलिड ये हो गया, और ये क्या हो जाएगा आपके पास, Y यहां बचा। बोलो यस और नो। थोड़ा सा और अच्छा होता कि मैं सॉलिड यहां लगाता, ये डैश लिखता और ये सॉलिड लिखता, अब सही लगेगा आपको, समझने में भी आसानी रहेगी। तो ये जो डैश था वो सॉलिड हो जाता, जो ये सॉलिड है वो क्या हो जाएगा, डैश हो जाएगा। बोलो यस और नो। अब आपको समझने में आसानी है कि रोटेट करते वक्त अगर हर चीज रोटेट होती है तो 180 डिग्री पे होती है, और 180 डिग्री पे होने के साथ सॉलिड डैश और डैश सॉलिड में चेंज हो जाता है। ये लिख लो अगर आपको याद नहीं रहे तो, वैसे याद रह जाएगा, ठीक है। अब देखना बहुत आसान है, कहां से देखना है, ऊपर से या नीचे से? ऊपर से। किसमें देखें, इसमें नहीं, इसमें देखें।
कैसे देख रहे हो आप? आंख को इधर रख के, बहुत आसान है, सी इधर रखेंगे, एक्स इधर, यूं देखेंगे, बी आपको बाहर की तरफ, यानी कौन सा आते हैं मेरा लेफ्ट, तो बी और जेड एक तरफ, ए और वाई एक तरफ। बोलो हाँ या ना? आप कहेंगे नहीं मैं तो ऐसे देखूंगा, मैं तो ऐसे देखूंगा। मैंने कह दिया देख ले, ऐसे देख ले। जैसे एक्स ऐसे, ऐसे देखेगा, एक्स ऊपर सी नीचे, इधर से तो एक्स दिखेगा ना पहले, पक्का या सुनो। और क्या दिखाई देगा? जेड आपको यहां दिखाई देगा, और जेड के सामने बी, और जेड इस तरफ सामने वाई, और बी के इस तरफ ए। वाह, सो इजी। यानी ये दोनों मॉलिक्यूल एक ही है, ये तीनों एक है, ये चारों एक है। समझ में आया? कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर आपको इससे ये डायरेक्ट बनाना है तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, हर एक को ऐसे घुमाओ, यानी इसको वहां ले जाओ, इसको यहां ले जाओ और इसको यहां ले जाओ, तो आपको वही कंपाउंड मिलता है। इन दोनों को अगर आपने घुमा दिया तो इन दोनों को भी आपस में चेंज करना पड़ता है, ये भी आपस में। तो सी नीचे आया, एक्स ऊपर गया, तो बी नीचे आएगा और वाई ऊपर जाएगा, ए नीचे आएगा जेड की जगह, और जेड ए की जगह जाएगा। सो इजी, या सुनो। लेकिन किसी ने कहा सर हमसे ये घुमाना घुमाना नहीं होता, हम तो डायरेक्ट सेकंड्स के अंदर चाहते हैं। मैंने कहा कोई बात नहीं, कैसे देख, ऐसे देख तू, ये तेरी आंख रही, और ये ध्यान रखना कि अगर तू गलती कर रहा है तो फिर एक मत कर, दो गलती एक साथ कर, दो गलती करने से तेरा आंसर सही हो जाएगा। उसने कहा हाँ, मैंने कहा बिल्कुल सही हुए। यहां गलती कर रहा है, नहीं कर रहा, तो क्या कर, सी तेरे को दिखाई दे रहा है, हाँ, तेरे को क्या दिखाई देगा, बी आपको लेफ्ट की तरफ दिखाई देगा, ये बी लेफ्ट ए, बहुत सही है, कोई दिक्कत ही नहीं है, सही है। अब इधर से देखेगा, गलती हो गई, क्या गलती हो गई कि जो सॉलिड डैश थे वो दूर है, वो दूर है, तो या तो तू एक काम कर, जो मैंने कहा है वही देख ले, इधर इधर से देख ले, इसमें नीचे से देख ले, और इजी है। अगर नीचे से देखेगा तो तेरे को क्या दिखाई देगा, कोई दिक्कत नहीं है, पक्का। नीचे से देख ले, जहां ऊपर से दिख रहा है यहां, और जहां यहां से दिख रहा है यहां देख ले, यहां से देखा तेरे को वाई कहां दिखाई देगा तेरे को, बाहर की तरफ, बोल किधर दिखाई देगा, ठीक है। लेकिन एक मिनट, दिक्कत आएगी आपको यहां पर, आपको क्या दिक्कत आएगी कि आप ऐसे देख रहे हो, नीचे से देखोगे ना यहां पर, तो कैसे देखना पड़ेगा आप आपको, सोचो। क्या आप इसको अब जब लॉक कर चुके हो, आप आधा काम तो कर चुके हो आप, अब आप जब आधा काम कर चुके हो, सॉरी मैं डायग्राम बनाना चाहता हूं, तो आपकी आंख इस तरफ होनी चाहिए, फिक्स होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर आप ऐसे देखते हो, ध्यान से सुनना, तो आप गलत हो। क्यों? क्योंकि आपके लिए एक्स क्या हो गया, ऊपर हो गया, तो ये गलत है। आप कहेंगे कहाँ गलत है सर, हम तो आपने कहा था उधर से ही देख रहे हैं, इसलिए गलत है क्योंकि इसमें एक्स पहले आएगा, तो ये गलत है। आप अपनी आंख को ऐसे रखिए, सॉरी, अब सही हो आप, अब बिल्कुल सही हो, नीचे से भी सही हो। क्यों? क्योंकि आपके लिए सही है, अब बिल्कुल सही हो आप, आपसे गलती भी नहीं होगी। आपके लिए ये बिल्कुल सही है, सी ऊपर की तरफ दिख रहा है, सब कुछ सही दिख रहा है आपको, और आप अपनी जगह बिल्कुल सही हो। तो अब जब आप ऐसे देखोगे तो आपको वाई कहां दिखाई देगा, बाहर की तरफ है या हाँ सही है, तो वाई आपको बाहर की तरफ दिखाएगा देगा लेफ्ट। देखो एक बार, देखो ध्यान से, वाई आपको कहां दिखाई देगा? आ, मैं ऐसे देख रहा हूं, इधर से देखना है, वाई आपको दिखाई दे रहा है राइट है, वाई आपको कहां, इस तरफ जो लेफ्ट है, जब आप ऐसे देख रहे हो, बिल्कुल इस तरफ से देखना है ना आपको, बिल्कुल सही है, तो आपको वाई कहां दिखाई देगा, राइट में। ऐसे तो देख ही नहीं सकते। वाइट आपको कहां दिखाई देगा, राइट में, मेरी पीठ मुड़ जाएगी, तो राइट अब सही है बिल्कुल। और अगर आपने ऐसे देख लिया तो गलत हो जाओगे आप। ये सही है आदमी, ये सही है, तो बताओ ऐसे देखना पड़ेगा, वाई इसको कहां दिखाई देगा, इस तरफ। अब बताओ सही है या नहीं है, क्या ये दोनों सही मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे आपको? तो आप ऑन द स्पॉट बता सकते हो, इसमें घुमाने की भी जरूरत नहीं है, लेकिन घुमाने से ये है कि थोड़ा फास्ट, जैसे भी आपको अच्छा लगे आप देख लो, करो इसको।